नेक्स्ट क्वेस्टन 47 to 49 एमा कंजेक्षन लेवाना चे बे वाक्या आपेला चे त्रणी वाक्या चे जोडवा माटे इन्ब्रेकेट त्रण त्रण कंजेक्षन आपेला चे हवे पेलू सेंटेंस चे अमी इस इंटेलिजेंट अमी बुधी शाली चे विभूती इस इक्वली इंटेलिजेंट विभूती इक्वली एटली जेकली अमी चे तेटली चे तेनों मतलब थयो ते बे व्यक्ती सर्खी चे अने सर्खी चे तेथी एज नो उप्योग करीने एज़ेज नो उप्योप करें आपड़े वाक्या बना विया आ रीते के अमी is as intelligent as vibhuti एले के अमी छेते विभhuti जेटली गुद्धी शाली छे कान तोके equally किदू छे एले के अने positive degree कई शकाई positive degree नो वाक्या बनियो राजू ओ स्कॉट राजू पकड़ाई गयो he had stolen an apple mobile येण apple नो mobile चोरियो हतु तो वाक्या ने जोडवानू छे बन्ने मा राजूनी जवाद छे ले करता छे करता नी वात आवे त्यारे हू याद रहे बाड़को इंगलीश मा I, we, you, he, she, eat and they ते सर्व नाम चे ते सर्व नाम ने दूर करवा माटे हू लेवानू अले हू छे ते सू रजू करे चे सर्व नाम निस्तिती अब आई नू मी थशे I, me, we, us, you, you, he, him, she, her, it, they, them कर्मवी भक्ति कर्मवी भक्ति दूर करवानी थाई तो हूम थी थाई अने I, me, my, we, us, our, you, you, your, he, him, he, she, her, her, it, it, they, them, they आतो my, our, your, his, her, its अने देर ते सबंदख विभक्ति चे सबंदख विभक्ति दूर करवी तो हूस थी थाई अब अहीं सर्वा नाम चे तो सर्वा नाम माटे हूँ ते आपड़ जवाब आरीते बनावशू राजू वोस कोट हूँ अविए ले ही जशे है अध न एपल मोबाई आया नो जवाब थायों लास्ट शी गेव मी एग ए बुक्ति आपड़ जवाब थायों। दबूक आयां बूक्ष ने खाली भूल छे। दबूक हेज सम इंट्रेस्टिंग पोयम्स। बूक मा थोड़ाक रस्प्रत कावियों छे। जवी रिते में अमना हू तमने समझाईयों। तो आय नी जगी आवे हू आवे, वी नी जगी आवे हू आवे, यो नी जगी आवे, हीशी इट नी जगी आवे हू आवे, धही नी जगी आवे। परन्तु इट नी जग्या हू नहीं आवे, कार्ण तो कि इट नानियतर जाती छे, बराबर, अने नानियतर जाती एरले के पशु, पंखी, प्राणी, वस्तु, स्थाण वगेरे, एना माटे इट आवे, अने इट आवे तो तिया हू ने बदले शू आवे, वीच आवे, ते ते यहां हू अने वीच बनने चे, जो यहां व्यप्तिनी वाद होत तो हूलेत, परन्तु वस्तुनी वाद चे, ते थी बूक दूर करवानी चे, ते थी वीच आवे, जवाबारी ते बन चे, शी गेव मी ए बूक, तेनी यह मन बूक आपी हती वीच के जे, हैस, सम इंट्रेस्टिंग पॉयम्स, अहीं व्यक्तिने दूर करवाना आता, ते थी हूलेत, यह वस्तुने दूर करवानी चे, ते थी वीच लेत,